नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। सुबह उठते ही आखिर आप ऐसा कौन सा काम करें अपने घर के मुख्य दरवाजे पर कि लक्ष्मी स्थिर रहे और आपके घर में बरकत होती रहे, सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह हो। तो तमाम बातें आज हम आपके साथ साझा करेंगे बहुत सिंपल तरीके से। आपकी जो डेली रूटीन है बस उसमें ही थोड़ा सा बदलाव करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अक्सर हम अपने घर के मुख्य दरवाजे को बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजा कर रखते हैं और रखना भी चाहिए। और घर का मुख्य दरवाज़ा सबसे ज़्यादा बड़ा भी होना चाहिए और सबसे ज़्यादा सुंदर भी। अब जैसे कि दरवाज़ा खोलते बंद करते समय आवाज़ ना हो, आवाज़ आता है ना चर चर की, वो सभी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। उसमें आप तेल, ग्रीस, मोबिल जो भी है आप हल्का सा डाल के रखिए ताकि स्मूथ रहे कब्जे वगैरह। अब दूसरी बात, दरवाज़ा जो है मुख्य आपके घर का, इसको हमेशा ही आप एकदम से सुंदर सा रंग डाल के रखें और खूबसूरत तरीके से सजाइए। सजाएंगे कैसे? बहुत सिंपल है। देखिए, आप सोमवार या गुरुवार के दिन, अगर आप सोमवार के दिन घर के मुख्य दरवाजे पर आम के पत्तों का बंधनवार लगाएंगे, बंधनवार जिसको हम तोरण कहते हैं, तो घर में पॉजिटिव एनर्जी आएगी, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। और अगर गुरुवार के दिन लगाते हैं तो आपके घर में धन आएगा, धन की कमी नहीं होगी। तो सबसे बड़ा धन तो स्वास्थ्य ही है, तो सोमवार के दिन आप लगाइए। कैसे लगाएंगे? किसी भी रस्सी या धागे के सहारे आप चाहें तो थोड़े से गेंदे के पुष्प ले लें, आप आम के पत्ते, गेंदे के पुष्प, सबको। वैसे तो बड़े-बड़े शहरों में रेडीमेड भी मिल रहा है, प्लास्टिक का नहीं, ओरिजिनल। तो आप चाहें तो खुद से भी कर सकते हैं, बहुत सिंपल है इसको बनाना। और जैसे आपने फ्लावर डाला, फिर एक पत्ता बांध लिया, फिर फ्लावर डाला, इस तरह से, या सिर्फ फ्लावर से ही आप इसको जो घर का मुख्य दरवाज़ा है उसके चौखट में ऊपर, ठीक ऊपर में आप दोनों साइड से इसको रस्सी के सहारे बांध दीजिए, बांध के तो इस तरह से जो है ये आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा को प्रवेश ही नहीं करने देगा। और हर सप्ताह या पंद्रह दिन में इसको चेंज करें। पुराना वाला कहीं भी साइड में रख दीजिएगा, कोई जानवर खा लेगा या कंपोस्ट हो जाएगा, और आप फ्रेश बनाकर लगाइए। इसको एकदम से आपको नियम बना लेना है। ये है सिंपल तरीका जीवन में बदलाव लाने का। अब हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आप शुभ मंगल चिन्हों को बनाकर रखें। आप किसी भी धर्म के मानने वाले हैं, अपने ही धर्म से संबंधित चिन्ह को बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। शुभ मंगल चिन्ह का एक बल, अलग ही ऊर्जा होता है, एक तरंग होता है।
इसीलिए घर के मुख्य दरवाजे पर आप क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए, ये तो हम जानेंगे ही विस्तार से, लेकिन देखिए सुबह सुबह उठकर एक छोटा सा प्रयोग आपके गुड लक को बढ़ाता है। क्या करेंगे, जैसे ही आप घर का मुख्य दरवाज़ा मेन डोर खोलते हैं उस समय आप एक छोटा सा काम करें, थोड़ा सा गंगा जल हाथ में लेके, अगर गंगा जल नहीं है तो प्लेन वाटर ले लें, शुद्ध पानी थोड़ा सा आप लें हाथ में लेकर और दो चार बूंद दोनों तरफ के चौखट में डाल दें, ज़्यादा नहीं डालना है, दो चार बूंद। और इसके बाद जब आप पूरे घर की सफाई कीजिएगा तो एक बात याद रखें, आप फिटकरी मिले हुए पानी से पोछा लगवाइए। देखिए बहुत सारे लोग नमक मिले हुए पानी से पोछा लगवाने को तैयार नहीं होते हैं, तो ऐसे में आप फिटकरी मिले हुए पानी से पोछा लगवा सकते हैं। और शनिवार रविवार के दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर एक छोटा सा प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि शनिवार रविवार के दिन लोग अक्सर टोने टोटके इसी दिन करते हैं और जीवन में परेशानियां भी बढ़ती है। जो घर का मुख्य दरवाज़ा होता है ये हमारे घर का बस ये समझ लें ये आत्मा है, आपका मन है, आपका शरीर का मेन डोर है और यहीं से सब कुछ आएगा, अच्छी भी चीज़ें और बुरी भी चीज़ें। इसीलिए अगर बहुत सारे बार क्या होता है, आपके पड़ोसी हैं आपसे जलते हैं, आपकी खुशियों पर नज़र लगा रहे हैं, अचानक से घर में लोग बीमार होने लगते हैं, घर में परेशानियां होने लगती है, झगड़े लड़ाइयाँ बढ़ जाते हैं, सब कुछ अचानक होता है। आखिर क्यों होता है? क्योंकि लोगों ने कुछ कर दिया होता है आपके घर पे। तंत्र मंत्र भी होते हैं, हालांकि बहुत सारे लोग नहीं मानते, लेकिन फिर भी ये मान के चलिए कि ऐसा होता है। कुछ न कुछ ग्रहों की चाल है, कुछ तंत्र मंत्र क्रियाएं हैं, कभी-कभी लोगों को बुरी दृष्टि भी लग जाती है। तो शनिवार रविवार के दिन जब आप घर के मेन डोर के बाहर सफाई करवाते हैं, मुख्य दरवाजे के बाहर झाड़ू वगैरह तो लगता ही होगा, तो शनिवार रविवार के दिन ये सिर्फ आप अपने घर ही नहीं बल्कि दुकान में भी कर सकते हैं, व्यवसाय स्थल पर भी कर सकते हैं। क्या करेंगे आप, पानी पहले डालें फिर झाड़ू लगवाएं, यानी आपको पहले झाड़ू लगा के फिर नहीं धुलवाना है, पहले पानी डाल दें फिर झाड़ू लगवाइए। और ये नियम शनिवार रविवार दोनों ही दिन कीजिए। आप देखिएगा अगर किसी ने कुछ किया होगा आपके घर में तो वापस से उसी के पास चला जाएगा। और आम के पत्तों का बंधनवार जरूर लगवाइए, ये आपके घर की एनर्जी को बढ़ाएगा। अब अगले हम टॉपिक पे पहुंचते हैं। देखिए घर का जो मेन डोर होता है, मुख्य दरवाज़ा होता है, ये जीवन की जान है आपके घर का। अब यहाँ पर आप एक छोटा सा प्रयोग करें। घर के मुख्य दरवाज़ा से जैसे ही आप घर से बाहर निकलेंगे, यानी अंदर की तरफ बाहर निकल रहे हैं ना, अंदर की तरफ दाहिने तरफ, दाहिने साइड आप एक थोड़ा सा दो चार फूलों की पंखुड़ी रख दें ज़मीन में। उस पर एक बर्तन में पानी रखें और उसमें गुलाब की पंखुड़ी है, गेंदे की पंखुड़ी है, अगर वो भी नहीं है तो प्लेन वाटर रख दें। याद रखिए किधर? दाहिने तरफ़। ये आपके घर के सभी सदस्यों को सुरक्षा कवच देगा। देखिए, अभी का ज़माना बहुत ख़राब है। लोग घर से बाहर जाते हैं तो दिन भर घर के लोग चिंताएँ करते हैं, कहाँ है, कैसा है, कब आएगा और इसीलिए ये जो पानी आप रखेंगे तो ये सुरक्षा कवच देगा। घर के लोग जैसे सौकुशल गए हैं वैसे ही सौकुशल आएँगे। इस पानी को आप अगले दिन इसको चेंज आपको करना है। जैसे कि अगले दिन सुबह इसको उठाकर किसी पौधे में डाल दें और फिर उसको अच्छे से धोकर फ्रेश वाटर पानी इसको भर के रख दें वहीं पर। ये प्रयोग आप नित्य दिन करें। एक नियम बना लें, बहुत सिंपल। हमने आपको क्या बताया कि उठकर चौखट में हल्का सा पानी डालना है और उसके घर के मुख्य दरवाजे पर शुभ मंगल चिन्ह बनाना है। कैसे बनाएँगे? देखिए, स्वस्तिक बनाइए। सबसे सुंदर चिन्ह, सबसे खूबसूरत चिन्ह जो होता है वो स्वस्तिक ही है। स्वस्तिक में गणेश जी का वास माना जाता है। आप इसको हल्दी और चावल के घोल से भी बना सकते हैं। कैसे बनाएँगे? थोड़ा सा चावल को पानी में भिगो लें। अब इस चावल को आप जब वो अच्छे से आधा एक घंटा बाद भीग जाएगा तब उसको आप मिक्सी या फिर सिलबट्टे पर पीस लें। इसमें एक दो चुटकी हल्दी मिला दें। थोड़ा सा चावल लेना है, ज़्यादा नहीं। अब इसका गाढ़ा सा पेस्ट हो गया। अब इसको आप अपने घर के मेन डोर के बाहर, मुख्य दरवाजे के बाहर की तरफ़ से खड़े हो जाइए और स्वस्तिक बना दीजिए या फिर ओम का चिन्ह बना दीजिए। जैसे कि आते जाते लोगों का नज़र उस पर पड़े। बहुत बड़ा नहीं बनाइएगा, सिंपल सा छोटा सा बनाइएगा। आप देखिएगा आपके घर में निगेटिव एनर्जी नहीं आएगी। तो ये हल्दी और चावल का घोल लक्ष्मी को भी आकर्षित करता है और बुरी आत्माओं को, बुरे विचार वाले लोगों के मन को बेहतर कर देता है या फिर कहे तो उसके मन की परेशानी आपके घर में नहीं आती। तो ये सिंपल उपाय है। अब इसके साथ ही आप जब भी कोई शुभ मंगल दिन हो, जैसे पूर्णिमा तिथि है, एकादशी तिथि है या फिर कोई बड़ा त्यौहार है, तब आप घर के मुख्य दरवाजे पर सिंदूर के सहारे मुख्य दरवाजे के चौखट में दोनों तरफ़ ऊपर, याद रखिए ऊपर, नीचे नहीं, ऊपर दोनों साइड स्वस्तिक का चिन्ह बना सकते हैं, ओम का प्रतीक चिन्ह लगा सकते हैं। इससे क्या होगा ना, आपके घर में खुशियाँ बढ़ेगी। अब चूँकि हम वास्तु की ही बात कर रहे हैं तो क्या होता है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने घर के मुख्य दरवाजे पर गणेश जी की तस्वीर लगा देते हैं, टाइल्स लगा देते हैं। अब जैसे गणेश जी ना हो गए, आपके घर के दरबान हो गए।
एक बात शायद आपको पता ना हो कि गणेश जी के पीठ में दरिद्रता का निवास होता है। तो आप अगर घर के मुख्य दरवाजे के बाहर से गणेश जी लगाएँगे तो उनका पीठ अंदर हो गया। अब अंदर हो गया तो इसका मतलब दरिद्रता आपके घर के अंदर। इसीलिए ऐसी भूल ना करें। अगर कर चुके हैं तो जहाँ पर आपने गणेश जी की तस्वीर लगाई है, मूर्ति लगाई है, टाइल्स लगाया है, उसके ठीक अंदर की तरफ़ से वहीं पर एक और गणेश जी की तस्वीर लगा दे ताकि दोनों का पीठ एक दूसरे से टच हो जाए। तो फ़िलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।